पाठ बारह, संबंध बोधक Preposition. निम्नलिखित वाक्यों को ध्यान से पढ़ो और समझो। बिल्ली मेज के नीचे है, कुर्सी मेज के पीछे है, पुस्तक मेज के ऊपर है, मेज कमरे के अंदर है। ऊपर लिखे वाक्यों में नीचे शब्द बिल्ली और मेज का संबंध प्रकट करता है। ऊपर शब्द पुस्तक और मेज का संबंध प्रकट करता है। पीछे शब्द कुर्सी और मेज का संबंध प्रकट करता है। अंदर शब्द मेज और कमरे का संबंध प्रकट करता है। संबंध बोधक अव्यय Preposition जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम का संबंध आपस में या वाक्य के दूसरे शब्दों के साथ बताते हैं, उन्हें संबंध बोधक अव्यय कहते हैं। जैसे, राम के आने से पहले तुम चले जाना। संबंध बोधक अव्यय के भेद। संबंध बोधक अव्यय के निम्नलिखित भेद होते हैं। एक, कालवाचक, के पहले, से पहले, से पूर्व, के बाद आदि। दो, स्थानवाचक, के आगे, के पीछे, की तरह, की दोनों ओर आदि। तीन, दिशावाचक, ओर, तरफ, के दोनों ओर आदि। चार, स्थानवाचक, के सहारे, के द्वारा, के जरिए, के बलबूते आदि। पांच, उद्देश्यवाचक, के लिए, के हेतु, के जरिए, के बलबूते आदि। छह, तुलनावाचक, की अपेक्षा, के सामने, के बराबर, के समान आदि। सात, सहचरवाचक, के साथ, के समेत, के संग, के सहित आदि। आठ, कारणवाचक, के वास्ते, के कारण, के खातिर आदि। नौ, विरोधवाचक, के खिलाफ, के विरुद्ध, के विपरीत आदि। दस, विनिमयवाचक, के बदले, के एवज में, की जगह आदि।
क्रिया विशेषण और संबंध बोधक अव्यय में अंतर। कुछ शब्दों का प्रयोग क्रिया विशेषण तथा संबंध बोधक अव्यय दोनों रूपों में होता है। जैसे क्रिया विशेषण, एक, मदन बाहर है। संबंध बोधक, मकान के बाहर पेड़ है। दो, क्रिया विशेषण, छात्र भीतर है। संबंध बोधक, छात्र कमरे के भीतर है। ध्यान दीजिए। एक, जब किसी शब्द का प्रयोग क्रिया की विशेषता बताने के लिए होता है तो वह क्रिया विशेषण होता है। दो, जब किसी शब्द का प्रयोग संज्ञा या सर्वनाम का आपस में संबंध दिखाने के लिए होता है तो वह संबंध बोधक होता है। समुच्चय बोधक, दो शब्दों या वाक्यांशों को जोड़ने वाले शब्द समुच्चय बोधक कहलाते हैं। समुच्चय बोधक अव्यय शब्दों का मुख्य कार्य शब्दों या वाक्यांशों को जोड़ना है। इसी कारण इन्हें योजक भी कहते हैं। जैसे राम और श्याम खेल रहे हैं, सलच तथा मलय बैठे हैं, यहाँ आइए और बैठिए। राम पढ़ता था इसलिए कक्षा में प्रथम आया। पहले तथा दूसरे वाक्य में आए और तथा शब्द दो संज्ञाओं को जोड़ते हैं। तीसरे और चौथे वाक्य में आए और इसलिए शब्द दो वाक्यांशों को जोड़ते हैं। समुच्चय बोधक के भेद। समुच्चय बोधक अव्यय के निम्नलिखित भेद होते हैं। एक, संयोजक समुच्चय बोधक और राम और श्याम मित्र हैं एवं दाहिने एवं बाएँ देखकर सड़क पार करो तथा बर्फी, पेड़ा तथा लड्डू मुझे प्रिय हैं। दो, विभाजक समुच्चय बोधक लेकिन मोहन यहाँ आया लेकिन चला गया। परंतु मैंने बहुत मनाया परंतु वह नहीं माना। फिर भी मैंने उसे रोका फिर भी वह चला गया। ताकि नित्य खेलो ताकि स्वस्थ रहो।
विस्मयादि बोधक। विस्मयादि बोधक का अर्थ होता है विस्मय आदि भावों का बोध कराने वाला। जिन शब्दों से हर्ष, आश्चर्य, भय, शोक, घृणा आदि भाव प्रकट होते हैं, वे विस्मयादि बोधक अव्यय कहलाते हैं। विस्मयादि बोधक अव्यय के सामने विस्मयादि बोधक चिन्ह लगता है, जैसे चीची, दूर हटो, हाय हाय मर गया, वाह क्या छक्का मारा है, आहा आपके दर्शन पाकर मैं धन्य हो गया।